कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने लॉकडाउन के कारण देश के मौजूदा आर्थिक हालात पर नोबेल पुरस्कार विजेता हमारे भारतीय अर्थशास्त्री अभिजीत बनर्जी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चर्चा की। अभिजीत बनर्जी ने कहा कि दो सबसे बड़ी चिंताएं हैं। पहली कि हम, हमारा देश दिवालिया होने से कैसे बचे, और दूसरी लोगों के हाथों में पैसा कैसे पहुंचे। लोगों के हाथों में, लोगों के हाथ में पैसे आएगा, पैसा आएगा तो बाजार में मांग बढ़ेगी। बनर्जी ने कहा कि भारत को एक बहुत बड़े प्रोत्साहन पैकेज की ज़रूरत है। हम शुरू से ही कहते आ रहे हैं एक स्टिमुलस पैकेज, रिवाइवल पैकेज की ज़रूरत है। अमेरिका, जापान, यूरोप भी यही कर रहे हैं। बनर्जी ने यह भी कहा कि हमें एमएसएमई सेक्टर पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। राहुल गांधी ने पूछा कि क्या डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र वाली न्याय योजना की तर्ज पर लोगों को पैसे दिए जा सकते हैं। इस पर बनर्जी ने कहा कि निश्चित तौर पर ऐसा किया जा सकता है। देश के निचले तबके की साठ फीसद आबादी के हाथों में कुछ पैसे पहुंचने से राहत मिलेगी, फायदा भी मिलेगा। अभिजीत बनर्जी ने यह भी कहा कि अगर देश में आधार कार्ड के जरिए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत लोगों को राशन दिए जाने की योजना होती तो मजदूरों को इतनी परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। आपको बता दें कि इससे पहले राहुल गांधी के साथ बातचीत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन ने भी कहा था कि गरीबों की मदद के लिए सीधे उनके खाते में पैसे भेजे जाएं और इस पर करीब पैंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे, जो बहुत बड़ी रकम नहीं है। मेरे साथ हैं प्रोफेसर अरुण कुमार, आप जेएनयू में प्रोफेसर हैं, आप अर्थशास्त्री हैं। बहुत शुक्रिया सर अपना समय देने के लिए हमेशा की तरह। मेरा पहला सवाल, क्या आपको लगता है कि हमारी सरकार इस वक्त इतनी जागरूक है और इतनी चौकन्नी है कि नोबेल विजेता अभिजीत बनर्जी जो जेएनयू के पढ़े हुए हैं, जहां आपने इकोनॉमिक्स पढ़ाई है, आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन और अभिजीत बनर्जी जैसे बड़े अर्थशास्त्रियों के सुझावों पर गौर फरमाएगी हमारी सरकार?
देखिए, गौर फरमाना चाहिए, करेगी या नहीं करेगी वो तो कहना मुश्किल है, पर मैं ये बात कहना चाहूँगा कि इस समय सरकार की हालत बहुत पतली है और अभी अर्थव्यवस्था 25% से ज़्यादा नहीं चल रही है, यानी कि इस समय माइनस सेवेंटी फाइव परसेंट का ग्रोथ रेट चल रहा है और ये एक साल से पहले सुधार नहीं होगा तो इस साल हमारा rate of growth minus thirty seven point five percent या माइनस फोर्टी परसेंट रहेगा।
जी।
तो हमारा जो टैक्स कलेक्शन है वो कम से कम पचास परसेंट गिरेगा।
जी।
तो टैक्स जीडीपी रेशियो जो पिछले साल सोलह प्रतिशत था वो आठ प्रतिशत पे आ जाएगा और अर्थव्यवस्था क्योंकि ये पैंतीस चालीस प्रतिशत गिर जाएगी तो वो दो, दो सौ लाख करोड़ रुपए से गिर के एक सौ तीस लाख करोड़ हो जाएगी।
जी।
तो यानी कि कुल मिला के जो टैक्स पिछले साल बत्तीस लाख करोड़ था वो इस साल सिर्फ साढ़े दस लाख करोड़ रुपए इकट्ठा होगा, अगर बहुत अच्छी स्थिति रही तब, मेरा मानना है उससे भी कम। तो सरकार के जो बुनियादी खर्चे हैं वो नहीं हो पाएंगे इस बार और सरकार को बहुत बड़ी कटौती करनी पड़ेगी तभी जाके होगा।
जी।
दूसरी बात मैं कहूँगा कि जो 50 प्रतिशत लोग जिन्होंने अपना नौकरी, पेशा वगैरह सब खो दिया है, उनको सपोर्ट देने की ज़रूरत है।
जी।
उनकी आमदनी ख़त्म हो गई है, वो पॉवर्टी लाइन के नीचे आ गए हैं। और मेरा मानना है कि अगर वर्ल्ड बैंक की पॉवर्टी लाइन का आधा, एक्सट्रीम पॉवर्टी लाइन 1.9 डॉलर है, अगर वो पिछहत्तर रुपये पे कैलकुलेट करें और अगर आधी जनता को हम प्रोवाइड करें वो आधी जो एक्सट्रीम पॉवर्टी लाइन, तो हमें 18 लाख करोड़ रुपए चाहिएगा। मुझे समझ नहीं आ रहा कि रघुराम राजन जी ने पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए का कैसे जिक्र किया, वो तो जो है ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर भी नहीं है।
जी जी। जी, मैं आगे बढ़ता हूँ। कोरोना वायरस के कारण देश में लागू लॉकडाउन ने देश की अर्थव्यवस्था को पटरी से उतार दिया है, जैसे प्रोफेसर अरुण कुमार भी कह रहे हैं। देश का जो राजकोषीय घाटा होता है, फिस्कल डेफिसिट, जीडीपी के 4.4 फीसद के स्तर तक पहुंच चुका है। ये छः साल का रिकॉर्ड है। केंद्र सरकार ने 31 मार्च को खत्म हुए वित्त वर्ष में, फाइनेंशियल ईयर में 3.8 फीसद के फिस्कल गैप का लक्ष्य रखा था। आपको बता दें कि सरकार के रेवेन्यू और खर्च में जो अंतर होता है उसे ही डेफिसिट कहते हैं। ग्रोथ रेट कम होने से बजट का गैप बढ़ रहा है। लॉकडाउन के कारण रेवेन्यू कम है, खर्च बढ़ रहा है। आर्थिक मंदी के कारण टैक्स कलेक्शन में कमी आने से ये स्थिति बनी है। एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए के रेवेन्यू की कमी के कारण घाटे का जो तादाद है, जो संख्या है, वो बढ़ गई है। जानकारों के मुताबिक राजकोषीय घाटा जो है जीडीपी के 4.4 के मायने ये हैं कि सरकार को अपने फिस्कल डेफिसिट को सीमित करने के लिए बने कानून को सस्पेंड करना पड़ सकता है। भारत की क्रेडिट रेटिंग आउटलुक पर भी असर पड़ सकता है। कुछ अर्थशास्त्रियों का ये भी मानना है कि भारत सरकार का फिस्कल डेफिसिट इस साल जीडीपी के 8 फीसद तक बढ़ जाएगा, जबकि बजट 3.5 फीसद है बजट में। वहीं सीआईआई के एक सर्वे के मुताबिक ज़्यादातर कंपनियों के सीईओ सितंबर तक मांग में रिकवरी की उम्मीद नहीं कर रहे हैं। सर, मेरा दूसरा सवाल यह है कि बजट गैप जो है सरकार के टारगेट को पार कर गया है। ऐसे में सरकार के सामने अब कौन-कौन सी बड़ी चुनौतियां हैं और क्रेडिट रेटिंग का जो आउटलुक है वो खतरे में पड़ जाएगा, तो इसकी आशंका आप देखते हैं क्या और इसका मतलब क्या है?
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि हमको नए ढंग से सोचना पड़ेगा। जितने भी एनालिस्ट हैं, चाहे वो आईएमएफ हो, चाहे बाकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं, वो पुराने ढर्रे में सोच रहे हैं। क्योंकि इस समय अगर आप देखें तो फिस्कल डेफिसिट करीब 30 या 40 प्रतिशत जो जीडीपी का होने वाला है, अगर हमने अपने खर्चे नहीं काटे। आप देखें तो पिछले साल भी फिस्कल डेफिसिट करीब 10 प्रतिशत की रफ्तार से चल रहा था, क्योंकि हम तो सिर्फ सेंटर के फिस्कल डेफिसिट की बात कर रहे हैं, उसमें तीन प्रतिशत जोड़ दें स्टेट्स का, उसमें जोड़ दें पब्लिक सेक्टर का, तो यानी 200 लाख करोड़ पे हमारा फिस्कल डेफिसिट इस बार साढ़े दस प्रतिशत के करीब होने वाला था। तो घटे हुए 40 प्रतिशत कम जीडीपी पे ये पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा।
जी।
और फिर जैसे मैंने कहा 20 लाख करोड़ रुपया टैक्स कलेक्शन कम हो जाएगा, तो उसको जोड़ दें तो 14 प्रतिशत और जुड़ के वो उनतीस प्रतिशत हो जाएगा। फिर हमारे अगर 18 लाख करोड़ रुपया जो गरीब आदमी को देना है, उसमें मान लीजिए सब्सिडी जोड़ लिया, कुछ और जो पहले से जोड़ लिया, तो लेकिन हेल्थ का खर्चा बढ़ जाएगा तो वो और 15 प्रतिशत बढ़ जाएगा, तो 45 प्रतिशत हमारा जो जीडीपी का फिस्कल डेफिसिट हो जाएगा। तो इसलिए चार प्रतिशत, पाँच प्रतिशत और ये छः प्रतिशत की बात तो कहीं आती नहीं है।
जी।
जब तक कि हम अपने खर्चे नहीं काटेंगे, हमको अपने सैलरीज कट करने पड़ेंगे, हमारे जो बाकी जो फिजूल खर्चियां हैं वो काटनी पड़ेंगी, सेमिनार हैं, मीटिंग्स हैं, डिफेंस का खर्चा है।
जी।
हमारे पास, सरकार के पास तो बुनियादी खर्चे जैसे इंटरेस्ट पेमेंट के लिए भी पर्याप्त पैसा नहीं रहेगा। अभी आप देख रहे हैं कि स्टेट्स के पास पैसा नहीं है कि सैलरी दे पाएँ, ये स्थिति और बिगड़ती जाएगी।
जी।
तो इसलिए हमको बिल्कुल नए ढंग से सोचना पड़ेगा, नया बजट बनाना पड़ेगा और बहुत बड़ी कटौती करनी पड़ेगी सरकार के खर्चों में। इस समय तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सिर्फ सर्वाइवल पैकेज हो सकता है, कोई स्टिमुलस नहीं हो सकता।
जी।
गरीब आदमी को पैसा मिले, हमारे बिजनेस फेल ना करें और हेल्थ पे खर्चा हो जाए, ये तीन चीज़ें हो जाएं, बाकी तो इस समय हम कोई और चीज़ सोच नहीं सकते।
अच्छा।
पब्लिक इन्वेस्टमेंट भी काटना पड़ेगा क्योंकि उसके लिए भी पैसा नहीं रहेगा, क्योंकि इकॉनमी अभी चल नहीं रही है।
जी।
जब इकॉनमी चलने लगेगी तभी तो स्टिमुलस काम करेगा। जब फैक्ट्री बंद है, जब बिजनेस बंद है, तो आप स्टिमुलस दे भी देंगे तो पैसा डूब जाएगा।
जी।
तो और ये पैसा आएगा कहाँ से? ये पैसा हम जो फिस्कल डेफिसिट होगा तो आरबीआई से लेंगे, मोनेटाइज करेंगे या हम बोरो करेंगे, क्योंकि इस समय बैंक सात लाख करोड़ रुपया जब जो आरबीआई में डिपॉजिट कर रहे हैं वहाँ से बोरो कर सकते हैं।
जी।
जो अमीर आदमी है वहाँ पे थोड़ा बहुत टैक्स, लेकिन मैं कहूँगा कि अमीर आदमी की वेल्थ भी करीब पचास परसेंट गिर जाएगी। स्टॉक मार्केट गिर गया है, रियल एस्टेट गिरेगा क्योंकि बहुत सारे बिजनेस फेल करेंगे, उनकी प्रॉपर्टी मार्केट में आएगी तो प्रॉपर्टी के प्राइसेस गिर जाएंगे।
जी सर।
तो इस समय वेल्थ जो वाले हैं उनके भी ये बहुत देना काफ़ी कठिन हो जाएगा। इनकम टैक्स कम हो जाएगा, जीएसटी कम हो जाएगा, क्योंकि जीएसटी भी जो कलेक्ट होता है वो नॉन एसेंशियल चीज़ों पे होता है, जैसे कारें हैं, अब उसका उत्पादन चल नहीं रहा है तो वहाँ से कलेक्ट नहीं होगा।
जी सर। जी सर, सर।
जो बाकी और नॉन एसेंशियल चीज़ें हैं, एसेंशियल चीज़ों पे या तो जीएसटी का रेट कम होता है या बिल्कुल फ्री होता है, तो वहाँ से तो कलेक्ट होगा नहीं और उसी का उत्पादन ज़्यादा होगा, तो जीएसटी का कलेक्शन भी दस पंद्रह प्रतिशत होगा।
जी सर, जी।
इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स का भी बहुत कम होगा। तो इसलिए मेरा मानना है कि इस समय तो पूरा बजट रीड्रॉ करके सिर्फ सर्वाइवल पैकेज अगर हो जाए तो वो अहम है। हमको पुराने ढर्रे में नहीं सोचना है कि आज से तीन महीने पहले क्या था, बजट कैसा था, अब वो बिल्कुल बेकार हो गया है।
जी सर। जी सर, ये आपने एक बिल्कुल नई बात बताई है कि अब ये स्टिमुलस पैकेज के बजाय सर्वाइवल पैकेज की तरफ ध्यान देना है, जबकि राज्य सरकारें केंद्र से पैकेज की मांग कर रही हैं। उद्योग जगत भी सरकार से प्रोत्साहन स्टिमुलस पैकेज की मांग कर रहा है। अकेले National Highways Authority of India यानी एनएचएआई को अलग अलग एजेंसियों को 18,000 से 20,000 करोड़ रुपए देने हैं। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने अपने घटते रेवेन्यू को देखते हुए फ्यूल पर वैट बढ़ा दिया है। दिल्ली में पेट्रोल एक रुपये सतासठ पैसे, प्रति लीटर और डीजल सात रुपये दस पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया है। केजरीवाल सरकार ने शराब की एमआरपी पर सत्तर फीसद स्पेशल कोरोना टैक्स भी लगा दिया है ताकि रेवेन्यू आ सके। आंध्र प्रदेश सरकार ने भी शराब की कीमतों में पचहत्तर फीसद का इजाफा किया है। शराब पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी से राज्य सरकारों को एक से लेकर चौबीस फीसद तक की कमाई होती आई है पारंपरिक रूप से। वहीं महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना के कारण सभी बड़े खर्चों में कटौती का ऐलान किया है। नई विकास परियोजनाओं और नई भर्तियों पर रोक लगा दी है। जैसा प्रोफेसर अरुण कुमार बता रहे थे कि राष्ट्रीय स्तर पर भी ऐसे ही कदम उठाने पड़ेंगे। मेरा आखिरी सवाल आपसे सर ये है, लॉकडाउन के बीच सरकार के लिए आगे की राह, आपको आपने मुश्किलात तो बताई, लेकिन आगे की राह के लिए शुरुआती कदम कौन से होने चाहिए? आपने बताया कि खर्चे कम करने, कटौती कम करने वगैरह है, लेकिन क्या मौजूदा सरकार, पहले सवाल मैं वापस जाता हूँ, इस हालत में होगी कि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो विशेषज्ञ हैं, उनकी राय ले, या शुरुआत कहाँ से करें?
देखिए, राय तो राय तो बिल्कुल लेनी ही चाहिए, लेकिन प्लानिंग कंप्लीटली डिफरेंट वे में होगी।
जी।
प्लानिंग पुराने ढंग से नहीं हो सकती है क्योंकि स्थिति नई है। ये स्थिति ये, ये युद्ध से भी ज़्यादा बदतर स्थिति है। इसमें डिमांड भी चली गई है, सप्लाई भी चली गई है और ये एक बहुत ज़्यादा डिप्रेशन है अर्थव्यवस्था में, जिसके निकलने में कई साल लगेंगे। तो अभी जो स्थिति जो खराब हुई है वो हमारे यहाँ ही नहीं, वो विदेशों में भी हुई है।
जी। जी सर।
आप चीन का रिकवरी देखिए, वहाँ रिकवरी के बाद भी माइनस सेवन परसेंट ग्रोथ है। हांगकांग में रिकवरी हुई है, वहाँ पे भी माइनस सेवन परसेंट ग्रोथ है। सब जगह डिप्रेशन आ गया है। तो हमारी अर्थव्यवस्था कोई बहुत जल्दी नहीं निकलने वाली है, कंप्लीटली नए ढंग से प्लानिंग करनी पड़ेगी।
जी। जी सर।
और जो रघुराम राजन जी ने कहा है वो मुझे लगता है कि अभी सही नहीं है, क्योंकि वो पुराने ढर्रे में सोच रहे हैं। उनको एक नए ढर्रे में सोचना पड़ेगा कि किस प्रकार से अर्थव्यवस्था निकले।
जी सर।
इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस समय जैसे इंडस्ट्री कह रही है कि जीएसटी काट दीजिए, वैसे ही टैक्स नहीं कलेक्ट होगा, जीएसटी काट देंगे तो और नहीं कलेक्ट होगा।
जी सर।
इस समय आपने जो फ्यूल पे लगा दिया, पेट्रोल पे पर उसकी पेट्रोल की खपत ही गिर गई है, डीजल की खपत गिर गई है तीस परसेंट, तो वहाँ से भी आपको जो बहुत कम मिलने वाला है, उससे बहुत नहीं मिलेगा।
जी सर।
आपने जो शराब पे लगा दिया है तो जो लोग परेशान हैं उनको और परेशानी हो जाएगी, वो जो नकली शराब पीने लगेंगे, उससे डेथ होगी।
जी सर।
मेरा मानना है कि इस समय हमें एक नई थिंकिंग चाहिए कि अपनी अर्थव्यवस्था में गरीब को कैसे बचाएं जो पचास परसेंट है, बिजनेस फेल ना हो और हेल्थ का सिस्टम, इतना ही हम कर लें तो इसमें बहुत बड़ी बात होगी।
जी सर। जी सर।
और फिर स्टिमुलस की बात सोचें, जब अर्थव्यवस्था रिवाइव करे, जब बिजनेस रिवाइव करे, उस समय स्टिमुलस की बात सोचें।
जी। जी सर।
अभी नहीं तो फिस्कल स्पेस खत्म हो जाएगी, फिस्कल स्पेस अभी खत्म हो जाएगी तो बाद में फिस्कल स्पेस बचेगी नहीं और ज़्यादा परेशानी हो जाएगी।
जी सर।